हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है एक और वीडियो में। आज मैं जो वीडियो लेके आई हूँ इसमें आपको बताऊंगी कि किस देवता का वाहन क्या होता है। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो सबसे पहले आते हैं गणेश, जिनका वाहन है मूसक। और इसके बाद जो आते हैं भैरव देवता या भैरवनाथ या बाबा भैरव, काल भैरव, जो भी कहिए, इनका वाहन जो होता है वो स्वान होता है इनका, या फिर जिसे कुत्ता कहते हैं, इनका वाहन कुत्ता होता है। और इसके बाद जो देवता आते हैं वो है सरस्वती। माता सरस्वती का वाहन हंस होता है। वैसे ये कमल की सवा कमल पर बैठती है, लेकिन इनके वाहन की बात करें तो माता सरस्वती का वाहन हंस होता है। अक्सर कर परीक्षाओं में इन देवी देवताओं के वाहन पूछ लिए जाते हैं। अगले हैं वरुण देव। वरुण देव या जल के देवता। जल के देवता हैं तो आप जाहिर सी बात है, इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं जल के देवता का वाहन क्या होगा, मछली होगी या मत्स्य जो है वरुण देवता का वाहन होती है। इसके बाद आते हैं महाबली हनुमान या हनुमान जी का वाहन क्या होता है, तो प्रेत या पिशाच हनुमान जी के वाहन होते हैं। आप लोगों को पता है कि जब भी कभी ऐसी बात आती है भूत पिशाच निकट नहीं आवे तो हनुमान जी का नाम लिया जाता है। इसके बाद आते हैं अग्नि देवता। अग्नि देवता आप लोगों को पता है कि ऊष्मा के देवता होते हैं, ऊर्जा के देवता होते हैं। तो अग्नि देवता का वाहन होता है वृषभ या भे, भेड़ा। वृषभ नहीं, सॉरी, इसका इनका वाहन होता है भेड़ा। आगे बढ़ते हैं माता कालिका का या चंडिका का, या हम कह सकते हैं चंडी देवी का वाहन क्या होता है, तो चंडी का वाहन या कालिका का वाहन जो होता है वो है शव, शव वाहन होता है। इसके बाद आता है माता लक्ष्मी का वाहन। माता लक्ष्मी का वाहन उल्लू होता है, उल्लू पर सवार रहती हैं। वैसे हाथी भी इनके वाहन माने जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर इनके वाहन उल्लू ही माने जाते हैं और उल्लू इनका सही उत्तर होता है। अगला है विष्णु देवता। विष्णु देवता का वाहन जो है वह गरुड़ होता है। विष्णु देवता हमेशा गरुड़ पर, पर चलते हैं, इनका वाहन गरुड़ होता है और गरुड़ है इनका वाहन, तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। इसके बाद जो आते हैं वो है कार्तिकेय। कार्तिकेय शिव के पुत्र हैं और कार्तिकेय का वाहन मयूर है और ये मोर पर ही चलते हैं या इनका वाहन मयूर है। अक्सर कर पेपर में इनके वाहन पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये माता दुर्गा। माता दुर्गा का वाहन जो है वो सिंह होता है। सिंह आप सभी को पता होगा कि दुर्गा का वाहन जो है सिंह होता है, तो आपको ये भी याद रखना है। इसके बाद आते हैं आपके <clears throat> शनिदेव। शनिदेव का वाहन कौवा होता है। कई बार इनका वाहन गिद्ध भी माना जाता है, लेकिन मेनली इनका वाहन जो है कौवा है। शनिदेव का वाहन जो है वो कौवा होता है। आते हैं यमदेव या यमराज या यम धर्मराज। इनका वाहन भैंसा है या महिष है। यमराज का वाहन महिष है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो वाहन आता है वो है हमारे वायुदेव का या पवन देव का। तो पवन देव का वाहन जो है वो हिरन होता है। आपको याद रखना है कि चौकड़ी हिरन खूब भरता है, इसलिए पवन देव का वाहन क्या होता है, हिरन होता है। और अंतिम जो हमने देवता लिए हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे देवताओं के वाहन होते हैं। अंतिम देवता हमारे सूर्य देव हैं। अंतिम ये नहीं है, इस वीडियो के अंतिम देवता सूर्यदेव हैं, जिनका वाहन होता है घोड़ा, या हम कह सकते हैं सात घोड़ों के रथ पर सवार होकर हमेशा सूर्यदेव चलते हैं, अपने ओज और प्रकाश को फैलाते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।